नमस्कार दोस्तों, मैं जतिन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Crypto Money Mantra के एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bitcoin के ब्रेकआउट लेवल्स के बारे में कि किन लेवल्स के ऊपर अगर मार्केट अगर जाएगा तो वहां पर हम ब्रेकआउट को कंसिडर करेंगे Bitcoin के, या फिर क्या कुछ लेवल ऑफ सपोर्ट है यहाँ पर Bitcoin के पास में, उन सब चीज़ों के बारे में बातचीत करेंगे इसी वीडियो के अंदर। और साथ ही साथ हम यहाँ पर आज बात करने वाले हैं कि यहाँ पर काफ़ी सारी जो है वो पॉजिटिव न्यूज़ और नेगेटिव न्यूज़ का मिक्सचर निकल कर आ रहा है। कुछ जगह से पॉजिटिव न्यूज़ आ रही है, कुछ जगह से नेगेटिव न्यूज़ आ रही है, तो उन सब चीज़ों के बारे में भी थोड़ी बहुत बातचीत करेंगे इसी वीडियो के अंदर। तो आगे बढ़ने से पहले आप सब लोगों से कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बारी आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन बिल्कुल दबा लीजिएगा, बेल आइकन को भी ऐसे दबा लीजिएगा ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन मिल सके हमारे वीडियो से रिलेटेड। और साथ ही साथ इस वीडियो का जरूर लाइक कर दीजिएगा ताकि हमको मोटिवेशन मिल सके आप सब लोगों के लिए ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले चलेंगे हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो ये रही हमारी कंप्यूटर स्क्रीन, जहां पर हम देख रहे हैं कि हमने बहुत ही अभी रिसेंटली कल ही हमने यहां पर जो है 21,000 सब्सक्राइबर्स जो है यूट्यूब पे कंप्लीट कर लिए हैं। 21,000 मेंबर्स की अब हमारी फैमिली हो चुकी है। तो congratulations and celebrations to with all of you, right, to all of you congratulations. तो ये सारी चीज़ें हैं अभी एट प्रेजेंट जो कि हम थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे करके कोशिश कर रहे हैं कि रेगुलर कंटेंट भी बना सके, रेगुलरली आप लोगों के साथ अपडेट्स वगैरह शेयर कर सकें। और यहाँ पर अब यहाँ पर 21,000 जो लोग हो चुके हैं तो अब थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी उस तरीके की फील होती है कि अब रेगुलरली इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करनी चाहिए। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और कुछ न्यूज़ वगैरह शेयर करते हैं और उसके बाद चलेंगे Bitcoin के चार्ट के ऊपर भी। तो यहाँ पर देखिए एक न्यूज़ निकल कर आ रही है जो कि रशिया की तरफ से निकल कर आ रही है कि Russian parliament Duma expressed support for crypto regulations, right. तो यहाँ पर जो है crypto रेगुलेशंस के बारे में रशिया की तरफ से पॉजिटिव न्यूज़ निकल कर आ रही है कि यहाँ पर हो सकता है कि बहुत जल्दी जो है यहाँ पर हो सकता है कि यहाँ पर कुछ पॉजिटिव जो है वो रिस्पांस निकल कर आ जाए, एक पॉजिटिव जो है यहाँ पर रेगुलेशंस वगैरह crypto से रिलेटेड निकल कर आ जाए। काफ़ी सारे सैंक्शंस ऑलरेडी लग चुके हैं रशिया के ऊपर, लेकिन अभी यहाँ पर जो है let's see क्या कुछ होता है, लेकिन एक ये पॉजिटिव न्यूज़ है। इसके बाद जो एक जो न्यूज़ निकल कर आ रही है थोड़ी सी खतरनाक है। वो खतरनाक ये है कि चाइना के अंदर जो दोबारा से लॉकडाउन लग गया है और इस बारी जो है काफ़ी बड़े लेवल पर जो है वो एक्सप्लोड हुआ है यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के केसेस, तो यहाँ पर इस वजह से लॉकडाउन लगा है। अब यहाँ पर इस न्यूज़ के आने के बाद में थोड़ा सा जो है वो पैनिक हल्का फुल्का सा मार्केट के अंदर जो है वो देखने को मिला, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन न्यूज़ थोड़ी सी नेगेटिव है, तो मार्केट इस समय पे पॉजिटिव कोई भी जो रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है अभी तक। तो लेट्स सी क्या कुछ होता है, लेकिन ये कितनी बड़ी न्यूज़ जो है इंपैक्ट कर सकता है, क्या वो अभी इंपैक्ट करेगा या कुछ दिनों के बाद इंपैक्ट करेगी ये न्यूज़, क्योंकि अभी ये जो न्यूज़ है जस्ट आई है मार्केट के अंदर, अभी इसका इंपैक्ट जो है वो इतना ज़्यादा अभी तक दिखा नहीं है मार्केट के अंदर। लेट्स सी, यहाँ पर कोई बहुत बड़ा नेगेटिव इंपैक्ट नहीं है, लेकिन फिलहाल के लिए कोई पॉजिटिव इंपैक्ट भी नजर नहीं आ रहा है मार्केट के अंदर। सो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें तो एक और न्यूज़ जो है वो चाइना से निकल कर आ रही है, Putin sees positive shift in Russia Ukraine talks. तो ये काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ है, क्योंकि अगर यहाँ पर रशिया और यूक्रेन के बातों में अगर यहाँ पर कहीं पर भी पॉजिटिविटी अगर आती है तो यहाँ पर जो है काफ़ी अच्छा हो सकता है मार्केट के लिए, ग्लोबल मार्केट्स के लिए आने वाले समय के अंदर काफ़ी अच्छी चीज़ें हो सकती हैं, क्योंकि अगर वॉर खत्म हो गई तो वो ग्लोबल मार्केट्स के लिए ऑफकोर्स अच्छा ही होगा। तो ये चीज़ें सारी चीज़ें जो कि मेरे को यहाँ पर नज़र आ रही हैं, और ये कुछ न्यूज़ थी इंपॉर्टेंट जो कि आप सब लोगों के साथ शेयर करनी थी। अब यहाँ पर चलेंगे हम Bitcoin के चार्ट के ऊपर। तो ये रहा Bitcoin का चार्ट, BTC USD का चार्ट है यहाँ पर, और ये अभी चार्ट जो है वन आवर का चार्ट है। मैं इसको जो है वो चेंज करके कर लेता हूँ। यहाँ पर एक चीज़ आपको बहुत इंपॉर्टेंट दिखानी है वीकली चार्ट के ऊपर, तो वहाँ आ जाते हैं। तो ये रहा वीकली चार्ट Bitcoin का। तो देखिए एक चीज़ यहाँ पर बताऊंगा, उसके बाद और भी चीज़ों का आपको रिलेट करके बताऊंगा यहाँ पर Bitcoin के प्राइस के साथ में। तो देखिए हमने यहाँ पर बात करी थी कि हम यहाँ पे बात करेंगे कि ब्रेकआउट लेवल्स क्या हो सकते हैं और सपोर्ट लेवल क्या हो सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ब्रेकआउट लेवल्स की। तो यहाँ पर 21 EMA है, आप यहाँ पर देख रहे हैं 21 EMA मेरे चार्ट के ऊपर ये पर्पल कलर की लाइन जो लगी हुई है, इसका जो लेवल है राइट, वो लेवल है इस समय पे 44,033, राइट। यहाँ पर आप देख रहे हैं 44,333, राइट, 32 33 के आसपास 44032 का लेवल है यहाँ पर ये। और इसके ऊपर अगर वीकली कैंडल क्लोजर अगर मिलता है तो ऑब्वियसली बात है कि यहाँ पर अभी तक जो है नीचे की तरफ है तो डाउन ट्रेंड है, और अगर इसके ऊपर अगर वीकली कैंडल क्लोजर अगर मिलता है तो एक पॉजिटिव ट्रेंड जो है अप ट्रेंड की तरफ मार्केट जो है वो चलेगा, राइट। ये चीज़ है यहाँ पर हम सब लोग देख रहे हैं। एक बारी के लिए अब आते हैं यहाँ पे 21 EMA तो हमने देख लिया, अब आते हैं एक बारी के लिए डेली चार्ट के ऊपर। 21 EMA की जगह पर अब हम यहाँ पर जो बातचीत करेंगे वो करेंगे चार्ट के ऊपर कि चार्ट के ऊपर क्या कुछ दिख रहा है। थोड़ा सा बड़ा करते हैं चार्ट को, राइट। और यहाँ पर 44, मैंने आपको वीकली लेवल पर वीकली चार्ट के ऊपर जो लेवल बताए थे वो 44,033 के बताए थे। और इसी हिसाब से अगर हम यहाँ पर ये जो लाइन दिख रही है हॉरिजॉन्टल वाली, राइट, जहाँ पर कि जो मैंने कल के वीडियो में भी बात करी थी कि 44,000 का जो लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर डेली कैंडल क्लोजर हमको दो कैंडल क्लोजर हमको लगातार अगर ऊपर मिलते हैं तो, राइट, तो पहला कैंडल क्लोजर अगर हमको यहाँ पर एक ऊपर मिल जाए, उसके बाद एक और अगर यहाँ पर ऊपर मिल जाए तो डेली लेवल पर हमको कंफर्मेशन मिल जाएगी कि अब यहाँ से जो है वो पॉजिटिव हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पिछले कुछ समय में जब भी मार्केट ने ऊपर जाने के लिए अटेम्प्ट किया है तो एक कैंडल तो ग्रीन हुई लेकिन दूसरी कैंडल में वापस नीचे। यहाँ पर भी ऐसा ही हुआ है कि एक कैंडल तो ऊपर क्लोज हुई फिर दूसरी कैंडल में वापस नीचे। सेम यहाँ पर भी हुआ है, एक कैंडल में ऊपर दूसरी में नीचे। तो कोई भी कंफर्म ट्रेंड या फिर कोई भी कंफर्मेशन लेने के लिए जब भी रेजिस्टेंस ब्रेक होता है या सपोर्ट ब्रेक होता है उसके लिए हमें चाहिए होता है दो कैंडल क्लोजर्स लगातार, राइट, और लगातार दो कैंडल क्लोजर्स हमको 44,000 के ऊपर अभी तक नहीं देखने को मिला है। अगर हमको अब यहाँ पर 44,000 के ऊपर जाकर अगर दो कैंडल क्लोजर डेली लेवल पर अगर दिख जाए तो ऐसे सिचुएशन में मार्केट जो है वो ऊपर की तरफ जा सकता है। और वीकली लेवल पर भी सेम लेवल्स ही आ रहे हैं जो कि 21 EMA के हिसाब से आ रहे हैं, 44,000, 34, 33 के आसपास, राइट। तो यहाँ पर हमको ये चीज़ वॉच करना होगा थोड़ा सा क्लोजली कि क्या मार्केट हमको 44,000 के लेवल पर daily and weekly candle closure देता है। डेली कैंडल क्लोजर हमको दो लगातार चाहिए और वीकली कैंडल क्लोजर उसके बाद कंटिन्यूशन में मार्केट जा सकता है अगर ऊपर की तरफ आ जाए तो। तो ये सारा सिचुएशन है एट द मोमेंट जो कि यहाँ पर रेजिस्टेंस है। अब बात करते हैं थोड़ा बहुत सपोर्ट के बारे में कि सपोर्ट के हिसाब से क्या कुछ चल रहा है। देखिए यहाँ पर जब मार्केट यहाँ से रिजेक्ट हुआ था लास्ट टाइम 45,500 के आसपास के लेवल से, और उसके बाद जब मार्केट नीचे आया था तो यहाँ पर 37,000 का उससे प्रीवियस जो सपोर्ट था वो 37,000 का सपोर्ट जो वो ब्रेक नहीं कर पाया था और 37,150 के आसपास से मार्केट चला गया था वापस ऊपर, जो कि 42,500 तक गया था। तो यहाँ पर 37,000 का काफी इंपॉर्टेंट लेवल है। और अभी अगर हम देखें तो आज सुबह जो मार्केट आया वो 38,200 के नज़दीक में जो है वो मार्केट यहाँ पर गिरा है, राइट। 38,244 के लेवल्स जो है वहाँ पर यहाँ पर टच किए हैं, जो कि मैं ऊपर देख सकता हूँ लो कि क्या लो दिख रहा है। सो बेसिकली यहाँ पर अभी जो हम इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल कहेंगे, पहला सपोर्ट लेवल जो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा वो होगा यहाँ पर 37,000 का, राइट। 37,000 काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और उसके नीचे जो इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं वो यहाँ पर थोड़ा सा बात करते हैं। देखिए उसके नीचे यहाँ पर ये जो लेवल्स हैं, ये वाले लेवल्स, राइट, ये वाला लेवल ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, which is 34,500, right, thirty seven, thirty four thousand five hundred important है। उसके नीचे अगर हम देखें तो यहाँ पर 32,900, 800 इंपॉर्टेंट है, राइट। तो ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन 37,000 डॉलर अगर नीचे अगर ब्रेक हुआ तो फिर यहाँ से करेक्शन जो है वो इस जगह पे जो ये जो जोन है इस जोन के अंदर आ सकता है बाजार, राइट। तो ये चीज़ यहाँ पर जो है Bitcoin का प्राइस इस लेवल के आसपास आ सकता है। लेट्स सी क्या कुछ होता है, लेकिन यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट लेवल है 37,000। उसके नीचे हम यहाँ पर अगर हम जाएंगे थोड़ा बहुत और देखेंगे तो यहाँ पर 37,000 के नीचे हमको जो लेवल मिलेंगे वो मिलेंगे 36,000 के। फिर उसके बाद 36,000 से तो फिर नीचे पूरा का पूरा जोन ही शुरू हो जाएगा, जो कि यहाँ पर 32,000, 33,000 के, 33,000 के आसपास मेनली यहाँ पर जोन बनता है, राइट। और उसमें ये चीज़ें देखी जाएंगी। लेकिन यहाँ पर उम्मीद क्या है, उम्मीद ये है कि यहाँ पर हो सकता है कि Bitcoin ऊपर की तरफ भी ब्रेकआउट कर दे, जिस तरीके की छोटी मोटी पॉजिटिव न्यूज़ निकल कर आ रही हैं, जैसे कि रशिया की तरफ से निकल कर आ रही है। रशिया का मैटर काफ़ी दिनों से नेगेटिव इंपैक्ट जो मार्केट के अंदर दे रहा है, और अभी अगर यहाँ पर पॉजिटिव न्यूज़ अगर रशिया की तरफ आई तो वो भी एक जो है पॉजिटिव इंपैक्ट भी दे सकता है। लेकिन ऐसा कहना कि पॉजिटिव ही होगा या नेगेटिव ही होगा ये थोड़ा सा जल्दी होगा। ऐसा क्यों? देखिए मैं यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें एक्सप्लेन करना चाहूँगा और चीज़ें यहाँ पर चार्ट के ऊपर। यहाँ पर ये डेली चार्ट है और डेली चार्ट पर हम देख सकते हैं कि बहुत दिनों से जो आरएसआई है that is trading between 40 and 60, 40 एंड 60 का मतलब ये है कि ये बहुत ज़्यादा स्टेबल है, ना ही तो इसके अंदर मार्केट के अंदर कोई बहुत बड़ा ऊपर की तरफ मूवमेंट है, ना ही बहुत बड़ा नीचे की तरफ मूवमेंट है। ये टोटल कंसोलिडेशन में है मार्केट यहाँ पर, राइट। इस जोन के अंदर टोटल कंसोलिडेशन चल रही है। अब ऐसे सिचुएशन में मार्केट जिस तरफ भी ब्रेकआउट ले ले उस तरफ मार्केट जो जा सकता है, राइट। ये चीज़ है। एक चीज जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मार्केट ऊपर के लेवल के आसपास जाके विक भी बनाता है, which is very close to 46,000 या फिर 45,500 के लेवल पर यहाँ पर भी बनाई थी विक। तो ये जो लेवल है 46,000 से लेके 45,500, राइट, इसको भी क्रॉस करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, राइट। तभी हम यहाँ पर जो है वो मार्केट को बुलिश कंसिडर कर सकते हैं। और यहाँ पर ब्रेकआउट के लेवल्स जो हैं, यहाँ पर आपको मैंने बताया कि सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट कैंडल्स जो क्लोज होनी है, क्लोजर इज डिफरेंट और क्रॉस करना इज डिफरेंट. तो यहाँ पर क्लोजर हमको चाहिए, दो लगातार क्लोजर चाहिए 44,000 के ऊपर अगर हमको बुलिश यहाँ पर अगर होना है तो। उससे पहले यहाँ पर उसके बाद जो बेसिकली जो बेसिकली चाहिए वो चाहिए 46,000 को क्रॉस करके मार्केट ऊपर निकले, तो ताकि हम यहाँ से बुलिश यहाँ पर जो है यहाँ पर माहौल बन सके मार्केट के अंदर और मार्केट में तेजी आए थोड़ी सी, राइट। तो ये सारी सिचुएशन है और मैंने आपको सपोर्ट तो बता ही दिया है। थोड़ी सी बात करते हैं यहाँ पर कि क्या कुछ टारगेट हो सकते हैं अगर मार्केट अगर ऊपर गया तो, राइट। और अगर यहाँ पर ऊपर जाता है मार्केट तो उस सिचुएशन में हम जो टारगेट्स निकालेंगे वो निकालेंगे फिबोनाची की हेल्प से। मैं यहाँ से ऊपर से फिबोनाची लगाता हूँ 69,000 से, जहाँ से मार्केट ड्रॉप होना स्टार्ट हुआ था, और नीचे यहाँ पे 32,800 के आसपास तक, जहाँ तक कि मार्केट नीचे गया था, राइट। मैंने फिबोनाची लगाया, इसका कलर थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं ताकि हमको क्लियरली जो है वो पता चल जाए कौन से लेवल्स हैं। आप अब मेरे चार्ट के ऊपर क्लियरली देख पा रहे होंगे। तो देखिए यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो यहाँ पर आप देख रहे हैं हॉरिजॉन्टल यहाँ पर रेजिस्टेंस भी है। अगर यहाँ पर 46,000 के लेवल्स अगर ब्रेक अगर होते हैं तो ये अगले हॉरिजॉन्टल लेवल प्लस यहाँ पर जो फिबोनाची लेवल है विच इज अराउंड 50,900, जिसके बारे में मैं आपसे प्रीवियस वीडियोस के अंदर भी बात कर चुका हूँ, वहां तक जा सकता है मार्केट। और उसके ऊपर जो एक जो यहाँ पर जो यहाँ पर रेजिस्टेंस है दैट इज 53,000 के आसपास रेजिस्टेंस है, वो भी लेवल मैंने यहाँ पे मार्क किया हुआ है। देखिए यहाँ पे 53,000 है, ये एक हॉरिजॉन्टल लेवल है, लेकिन मेरे हिसाब से 50,900 is a very good level जहां तक मार्केट जा सकता है। डेली कैंडल ऊपर जा सकती है, लेकिन क्लोजर जो है वो उसके नजदीक होना चाहिए, बेसिकली 50,900 के नजदीक होना चाहिए आने वाले समय में। और यहाँ तक मार्केट जो है वो ऊपर जाने की एक्सपेक्टेशन हम कर सकते हैं। अगर यहां से मार्केट ने 44,000 के ऊपर डेली दो कैंडल्स अगर लगातार अगर क्लोजर दे दी तो, तो यहां पर हो सकता है कि मार्केट ऊपर की डायरेक्शन में चला जाए। तो ये यहां पर एट प्रेजेंट दिख रहा है यहां पर मार्केट, जो कि यहां पर एग्जैक्टली फिबोनाची के हिसाब से, और यहां पर हॉरिजॉन्टल लेवल्स भी दिख रहे हैं हमको। लेट्स सी क्या कुछ होता है, लेकिन अभी फिलहाल के लिए यहाँ पर माहौल जो है मार्केट का कुछ ऐसा है कि अभी फिलहाल के लिए तो प्राइजेस नीचे चल रहे हैं। थर्टी एट थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के आसपास अभी जो प्राइजेस आ गए हैं। यहाँ पर धीरे धीरे करके थोड़ा सा मार्केट नीचे ही आया है, लेकिन यहाँ पर अगर प्राइजेस अगर ऊपर की तरफ जाते हैं सो let's see क्या कुछ होता है। लेकिन फिलहाल के लिए मार्केट थोड़ा सा बेरिश यहाँ पर होता हुआ दिख रहा है। यहाँ पर फिलहाल के लिए मार्केट जो है वो नीचे लाल निशान के अंदर ट्रेड कर रहा है। और वीकली कैंडल क्लोजर पे हमको थोड़ा सा ध्यान रखना है, वीकली कैसा कैसा क्लोजर हो रहा है और यहाँ पे डेली कैंडल्स कैसी क्लोजर हो रही है, वो सारी चीज़ें थोड़ी सी ध्यान रखनी है। उसके बेसिस पे हम यहाँ पे मार्केट का नेक्स्ट मूव जो वो देखेंगे कि क्या कुछ हो सकता है। तो दोस्तों यही सारी चीज़ें हैं फिलहाल के लिए, और उम्मीद करता हूँ कि आपको यहाँ पर काफ़ी सारा कुछ अपडेट यहाँ पर जो है मिल गया न्यूज़ से रिलेटेड भी और Bitcoin से रिलेटेड भी, क्या कुछ यहाँ पर न्यूज़ है, क्या कुछ Support Level है, क्या कुछ यहाँ पर रेजिस्टेंस है, रशिया की तरफ से किस तरीके की न्यूज़ आ रही है, यहाँ से कुछ पॉजिटिव न्यूज़ निकल कर आ रही है, चाइना की तरफ से एक नेगेटिव न्यूज़ है जिसका इंपैक्ट अभी तक नहीं हुआ है लॉकडाउन वाली न्यूज़ का। सो ये सारा कुछ सिचुएशन एट the moment यहाँ पर नजर आ रहा है और बाकी आने वाले समय में जो भी यहाँ पर चीज़ें होंगी आप सब लोगों के साथ शेयर करते रहेंगे हमारे यूट्यूब चैनल पर, यहाँ पर आपको सारी अपडेट्स देते रहेंगे। क्विक अपडेट्स के लिए आप हमारे Telegram Channel और हमारे Twitter हैंडल को फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के description में मिल जाएगा। वहां पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मैं रेगुलरली पोस्ट कर कर बताता रहता हूं। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आप सब लोग बहुत बहुत धन्यवाद, और इस वीडियो को ऐसे जरूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ कमेंट करके जरूर बताइएगा कैसा लगा आपको आज का वीडियो। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आप सब लोग बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।